नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। बात करने वाले हैं दोस्तों आज हम gtl infrastructure लिमिटेड के बारे में। देखिए, अगर मैं स्टॉक की बात करता हूं तो आज काफ़ी ह्यूज जंप आपको स्टॉक से देखने को मिला है। अराउंड ट्वेंटी परसेंट का अपर सर्किट आज स्टॉक से देखने को मिला है। तो इसी के बारे में डिस्कस करने वाले हैं कि इसके पीछे का रीज़न क्या है, साथ ही साथ यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं कि क्या ये आपके पास टेम्परेरी जंप है या फिर आपको लॉन्ग टर्म में ये स्टॉक एक बार फिर से काफ़ी बढ़िया रिटर्न्स दे सकता है। तो इन सारी चीज़ों को डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं, तो बिल्कुल लास्ट तक इस वीडियो को देखिएगा। सबसे पहले यहाँ पे कंपनी के प्राइस सेक्शन के बारे में डिस्कस करेंगे, एज वेल एज बिल्कुल डिटेल में सारी चीज़ों को आपके सामने लेके आएंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले आज की ही बात करें, देखिए ट्वेंटी परसेंट का बड़ा अपर सर्किट आज आपको देखने को मिला है। इसके पीछे का बेसिक रीज़न की बात करूँ तो देखिए इसके पीछे कोई न्यूज़ निकल के नहीं आई या कोई ऐसा खास रीज़न नहीं है। एक बड़ा रीज़न क्या है कि आज काफ़ी अच्छा वॉल्यूम उठाया गया है स्टॉक से। अगर मैं इसके एवरेज वॉल्यूम की बात करता हूँ तो इसके एवरेज वॉल्यूम से टेन टाइम्स यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा बड़ा वॉल्यूम आज स्टॉक से देखने को मिला है। उसी के कारण आपको स्टॉक में एक ह्यूज जंप देखने को मिला है जो अप्रोक्सीमेटली आपके पास ट्वेंटी परसेंट का है। वहीं अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पे पिछले पाँच दिन की, तो देखिए ट्वेंटी परसेंट के रिटर्न्स है। वहीं पिछले एक मंथ में आपके पास अगेन ट्वेंटी परसेंट के रिटर्न्स है। लास्ट सिक्स मंथ में केवल फाइव परसेंट के रिटर्न्स है। अगर मैं बात करता हूँ पिछले एक साल की, तो देखिए फोर्टी एट परसेंट ये स्टॉक नीचे आ चुका है और पिछले पाँच साल में आपके पास यहाँ पे थर्टी सेवन परसेंट की गिरावट है। मैक्स चार्ट की बात करें तो नाइन्टी सिक्स परसेंट की गिरावट इस स्टॉक से देखी गई है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे जो परफॉर्मेंस देखने को मिली है उसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप रहने वाला है उसके बारे में। तो देखिए आज आपको इसमें अपर सर्किट्स देखने को मिला है, वो भी ट्वेंटी परसेंट का। बट अगर आप स्टॉक के प्राइस की बात करें तो कुछ ज़्यादा डिफरेंस उसमें देखने को नहीं मिला, केवल फिफ्टीन पैसे का ही डिफरेंस इस चीज़ में देखने को मिला है। बाकी अगर देखिए यहाँ पे स्टॉक में अगर आप रैली देखकर स्टॉक में इन्वेस्टमेंट कर रहे हो तो वो एक गलत चीज़ है, आपको ऐसा नहीं करना चाहिए। क्योंकि देखिए ये एक ऑपरेटर्स की गेम भी हो सकती है, क्योंकि एक चीज़ ऐसे पहले भी स्टॉक के साथ हो चुकी है। फॉर एग्जांपल अगर आप पिछले पाँच साल का कंपनी का ग्राफ देखते हैं तो ये वही स्टॉक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वन रुपीज़ का राउंड देखने को मिल रहा था, उसके बाद एकदम से स्टॉक को इतना ज़्यादा ऊपर ले जाया गया, देन उसका फिर से स्टॉक में ही आपको उसी अपने बेस प्राइस के ऊपर देखने को मिल रहा है। क्योंकि यहाँ से अगर आप ओवरऑल देखते हैं तो देखिए एक टाइम था जब स्टॉक आपको हंड्रेड रुपीज़ का राउंड देखने को मिल रहा था, बट उसके बाद हुआ क्या कि कंपनी की परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा डाउन में देखने को मिली और लगातार स्टॉक आपको जो है गिरावट में देखने को मिला। तो अगर कंपनी देखिए इतनी ही अच्छी होती तो क्या ये स्टॉक आपको हंड्रेड रुपीज़ से डायरेक्ट सीधा सेवेंटी रुपीज़, सेवेंटी पैसे या एटी पैसे तक देखने को मिलता? वो चीज़ जो सबसे मेन चीज़ क्या है, इन्वेस्टमेंट करें तो उसका एटलीस्ट मैक्स चार्ट एक बार डेफिनेटली देख लीजिए कि वहाँ पे कंपनी की परफॉर्मेंस कैसी है। नो डाउट मैक्सिमम हमारे पास कंपनीज है जिनके ग्राफ ऐसे आपको देखने को मिलेंगे, बट अगर आप इस स्टॉक की बात करें तो इसका ग्राफ आपको लगातार नीचे की ओर ही जाते हुए देखने को मिला है। बट काफ़ी कंपनीज ऐसी हैं जिनके ग्राफ पहले स्टार्टिंग में काफ़ी अच्छे थे, लेकिन उसके बाद कुछ ऐसे ही परफॉर्म किया, बट जो अब जो है कुछ टाइम से उसमें जो है एक अप ट्रेंड सा देखने को मिला, लेकिन यहाँ पे वो चीज़ नहीं देखने को मिली है। और दूसरी सबसे बड़ी चीज़ क्या है कि यहाँ पे कंपनी के ऊपर काफ़ी ज़्यादा एफ आई आर दर्ज हो गई है। मैंने पहले भी काफ़ी बड़ी एक न्यूज़ कवर की थी जिसका थंबनेल आप हमारे चैनल पे जाकर देख सकते हैं। एक डार्क रियलिटी का जो एक टॉपिक मैंने दिया था, जिसके बारे में मैंने डिटेल में gtl infra को ही कवर किया था। देखिए, कंपनी के ऊपर जनवरी में एफआईआर होती है, एक फ्रॉड कंपनी की ओर से मिलता है। सेकेंडली, एक अभी अराउंड टेन डेज पहले ही एक बड़ी न्यूज़ निकल के आई है कि एक और अराउंड आपका जो है फोर्टी सेवन थाउजेंड करोड़ का कंपनी का जो फ्रॉड देखने को मिला है, बैंक फ्रॉड देखने को मिला है। उसके बाद जब कंपनी के सीईओ और सीईओ के घर में तलाशी ली जाती है तो वहाँ पे भी आपको काफ़ी बड़ा कैश देखने को मिलता है, ज्वेलरी देखने को मिलती है। वो चीज़ भी यहाँ पे उन्होंने एक्सेप्ट किया है कि उन्होंने स्टॉक को मैनिपुलेट करने के लिए यहाँ पे ले रखी है। तो देखिए, ऐसा स्टॉक अगर आप इस पर इन्वेस्टमेंट करेंगे तो डेफिनेटली गिरावट में ही देखने को मिलेगा। तो मैं आपसे यही एडवाइस दूंगा आपको कि इस स्टॉक को बिल्कुल अवॉइड कर दीजिए, काफ़ी ज़्यादा रिस्की स्टॉक है। अगर आज आपको ये ट्वेंटी परसेंट की रैली में भी देखने को मिल रहा है तो डेफिनेटली बात है कि कल को ये स्टॉक आपको डाउन ट्रेंड में भी देखने को मिलेगा, क्योंकि वो चीज़ आप कंपनी की परफॉर्मेंस में देख चुके हो। बाकी देखिए, फाइनल आपका ही डिसीजन होगा, तो आप खुद एक चीज़ को जो है एनालिसिस कीजिए। अगर कोई भी कहीं कमेंट कर सकते हैं और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों प्लीज़ हमें सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।